जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है Utkarsh Defence Academy के इस शानदार से प्लेटफॉर्म पर। तो जल्दी से एक बार आप सभी लोग आ जाइएगा। और काफी दिनों से काफी बच्चों के ये डाउट थे कि सर एक बार एनडीए में Chapterwise Weightage बता दीजिए, कैसे क्या आता है, पेपर वन में जो है सर क्या होता है, किस टॉपिक से क्या आता है पेपर टू में। तो पेपर वन के लिए आपको एक रविकांत सर की वीडियो मिल जाएगी जिसमें आपको वो मैथ्स के पूरे डिटेल में बताएंगे किस टॉपिक से कैसा लेवल का क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन आते हैं, ये सब कुछ डिटेल में सर बता देंगे आपको। मैं आपको यहाँ पर पेपर टू के जो है जीएटी जो पोर्शन होती है, है ना, जिसमें पूरा का साइंस, पूरा आपका जीए और करंट और इकोनॉमिक्स के जो पार्ट्स होते हैं, उनमें मैं जो है आपको टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज कह सकते हो, सब्जेक्ट वाइज कह सकते हो, जो है मैं आपको यहाँ पर वेटेज बताने वाला हूं। सभी लोग ध्यान से देखिएगा और आपको उसी अनुसार मेहनत करना है। याद रखिएगा कि जिस, जिस प्रकार से जो वनडे एग्जाम होती है ना, वनडे एग्जाम यही कहती है कि आप जो है स्मार्टली वर्क करें, आप हार्ड वर्क से ज्यादा स्मार्ट वर्क पे फोकस करें, स्मार्ट वर्क को हार्ड वर्क में कन्वर्ट करिए। समझ में आ रहा है कि आपको अगर पता है कि आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलता है, वहीं वेव्स एंड साउंड को आपसे जो है तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिल रहा है या दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, तो आपको जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक पर कम थोड़ा मेहनत करके और इस मेहनत को बचा के आपको वेव्स एंड साउंड पर ज्यादा करना है। आपको पता है कि रे ऑप्टिक्स से जो है चार से पांच क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपको ये पता चलना है कि बाकी सब में से समय बचा के आपको वहां पर लगाना है। तो इसलिए जो है आज की ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है जितने भी हमारे एनडीए के एस्पिरेंट है उन सभी लोगों के लिए। तो एक बार सभी लोग सेशन को शेयर कर देंगे और आज जो है इस सेशन में हम लोग देखने वाले हैं पूरा Chapterwise Weightage. सबसे पहले मैं बात करूं तो सबसे पहले मैं बात करूंगा इंग्लिश की। ये आपको दिख रहा होगा, तो ये इंग्लिश का मैंने पूरा चार्ट यहां पर आपको दिखाया है, ये पूरा का पूरा इंग्लिश का आपका पूरा चार्ट है। अगर मैं बात करोगे यहां पर तो यहां पर ऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंस से पांच से दस क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। Ordering of words in a sentence से भी पांच से दस क्वेश्चन के आसपास आ जाते हैं। इडियम एंड फ्रेजेस से पांच से दस क्वेश्चन के आसपास आ जाते हैं। कंप्रीहेंशन से आपके पांच से दस क्वेश्चन के आसपास आ जाते हैं। स्पॉटिंग एरर से याद रखिएगा, स्पॉटिंग एरर से जो है यहां से दस क्वेश्चन के आसपास आ जाते हैं। फिलिंग द ब्लैंक से भी पांच से दस क्वेश्चन आ जाते हैं। एंटोनिम से आपके दस क्वेश्चन के आसपास और सिनोनिम से आपका जो है दस क्वेश्चन के आसपास जो है यहां पर देखने को मिलता है, जो कि पूरा प्रीवियस जो पेपर पैटर्न है उस आधार पर है। क्लियर, उस आधार पर है, याद रखिएगा। और नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो ये पूरा ग्राफ देखोगे तो इस तरीके से जो है आपको एनडीए का इंग्लिश चैप्टर जो पोर्शन है, जो कि पचास क्वेश्चन आते हैं, इसके टोटल कितने क्वेश्चन आते हैं तो आपको पता होना चाहिए इंग्लिश में जो है टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं, है ना, टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं और टोटल आपका दो सौ नंबर का जो है पेपर होता है इंग्लिश, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं फिजिक्स का, फिजिक्स में अगर देखोगे तो पच्चीस क्वेश्चन टोटल आते हैं, सौ नंबर के टोटल क्वेश्चंस होते हैं। मैकेनिक्स से सात से आठ क्वेश्चन होते हैं, चार से पांच क्वेश्चन ऑप्टिक्स से, और ये केवल और केवल रे ऑप्टिक्स, ह्यूमन आई और आपका जो है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, यही पार्ट इसके अंदर आता है। ऑक्सीलेशन से एक क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, दो से तीन क्वेश्चन आपको यहाँ पर वेव्स एंड साउंड से देखने को मिल जाता है, हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स से दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से एक क्वेश्चन के आसपास देखने को मिलता है, करंट इलेक्ट्रिसिटी से तीन से चार क्वेश्चन, और एक इलेक्ट्रिकल पावर से न्यूमेरिकल फिक्स है, फिक्स है इलेक्ट्रिकल पावर से न्यूमेरिकल, याद रखिएगा। Magnetic effect of current and magnetism से दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं और मॉडर्न फिजिक्स से दो से तीन क्वेश्चन को मिल जाता है। तो ये पूरा फिजिक्स का वेटेज है, पच्चीस क्वेश्चन आता है, सौ नंबर के आते हैं। तो इसको एक बार आप लिख लीजिएगा और जिस प्रकार से इसका Chapterwise Weightage है उस प्रकार से उस चैप्टर पे आपको मेहनत भी करनी है। अगर मैं सेम बात करूं केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री में आपका physical and chemical change से एक से दो question, element mixture and compound से एक से दो question, law of chemical combination and gas law से एक question, concept of atomic molecular and equivalent masses से दो से तीन question, atomic structure and radioactivity से दो से तीन question, periodic classification of element से एक से दो क्वेश्चन, केमिकल बॉन्ड से एक से दो question, acid base and salts दो से तीन क्वेश्चन। यानी आपको अब मेहनत ये टॉपिक पे थोड़ा ज्यादा करना पड़ेगा, ये टॉपिक पे थोड़ा ज्यादा करना पड़ेगा, याद रखिएगा। Oxidation and reduction and electrochemistry से एक से दो क्वेश्चन है, non metal and their compound से दो से पांच क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट केमिकल कंपाउंड से तीन से छह क्वेश्चन। ये देखो कितने इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं ये जो दो के लास्ट के हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं बायोलॉजी से, तो बायो से जो है यहां पर अगर देखने को मिलेगा तो डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग वर्ल्ड, यहां से जो है क्वेश्चन दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलता है। सेल एंड सेल डिवीजन से दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलता है। आपका कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ फूड से जो है एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलता है। Structural organisation of a plant, plants and animal से एक क्वेश्चन देखने को मिलता है, है ना। प्लांट फिजियोलॉजी रिप्रोडक्शन से जो है दो से तीन question. Human system health and disease, human system से देखो तीन से पांच क्वेश्चन, हेल्थ एंड डिजीज से एक से दो question, economic importance of biology से एक क्वेश्चन और इकोलॉजी बायोडाइवर्सिटी एंड पॉल्यूशन से दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो तेरह से चौदह क्वेश्चन आते हैं लगभग आपके बायोलॉजी से और लगभग अड़तालीस से बावन नंबर के यहाँ पर कह सकते हो आपका बायोलॉजी से देखने को मिलता है हमें। क्लियर है। नेक्स्ट अगर जीए की पार्ट की मैं बात करूं तो जीए की पार्ट में देखोगे तो पूरे पचास क्वेश्चन होते हैं जीए और करंट के रिलेटेड, पचास क्वेश्चन दो सौ नंबर। इसमें ये पचास क्वेश्चन किस प्रकार से बटे होते हैं तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और आपके स्टैटिक एंड करंट। अब आपको पता है कि हिस्ट्री जो है तेरह से चौदह क्वेश्चन देखने को मिलता है लगभग, जिसमें मॉडर्न, मॉडर्न हिस्ट्री से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, मेडवल से थोड़ा कम और एंसेंट से थोड़ा कम। सबसे अधिक मॉडर्न हिस्ट्री से आपको देखने को मिलता है। तो आपको मेडवल और एंसेंट पे जितना मेहनत करना है उससे बहुत ज्यादा आपको मॉडर्न पे मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। ज्योग्राफी से अगर देखोगे तो सोलह से बीस क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अगर मैं बात करूं पॉलिटी से तो छह से आठ क्वेश्चन देखने को मिलता है। इकोनॉमिक्स से मतलब कभी तीन कभी दो, वही करंट और स्टैटिक में जो है चेंज होता रहता है। स्टैटिक और करंट और इकोनॉमिक्स में इसमें क्वेश्चन कम आए तो इसमें ज्यादा आ जाता है। और इस ये जो है कुछ आपका जो है वेटेज रहता है हमेशा आपके जीए के पार्ट्स के, ठीक है। तो ये सब आपको मैंने पूरा पेपर टू के एक एक टॉपिक का आपको मैंने वेटेज बता दिया सब्जेक्ट वाइज।
सब्जेक्ट वाइज आपको वेटेज पता चल गया है, अब आपको किस पर ज्यादा मेहनत करना है आपको इसमें समझ गए होंगे। अब इसी अनुसार जो है अपनी तैयारी को आपको करना है। अब जो बच्चे एनडीए के लिए अगले एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या एयरफोर्स के लिए तैयारी करना चाह रहे हैं और वो चाहते हैं कि बहुत ऐसे शानदार तरीके से तैयारी कराई जाए जिसमें सब कुछ हमारा जो है एक ही कोर्स के अंदर हो जाए, तो उसके लिए मेरे प्यारे बच्चों अभी उत्कर्ष ऐप पर चल रहा है अप टू 90% का होली हंगामा। होली हंगामा में उत्कर्ष के सभी कोर्सेज पर लगभग आपको 90% तक की, यानी अप टू आपको 90% तक की जो है यहाँ पर छूट मिल रही है। और याद रखिएगा ये ऑफर जो है 21 मार्च से 28 मार्च यानी 28 मार्च तक रहने वाला है। और इसके अलावा उत्कर्ष ऐप पे जितने भी आपके Bookशाला पे Printed Notes हैं उन पर भी जो आपके डिस्काउंट जो है बहुत शानदार मिल रहा है, ठीक है। अब इसमें सर जैसे आपका एनडीए फाउंडेशन के या एनडीए टारगेट के जो बैचेज हैं, लाइव बैचेज या रिकॉर्डेड बैचेज, उनमें भी आपको बहुत शानदार ऑफ मिल रहा है। या फिर कोस्ट गार्ड के रिकॉर्डेड बैचेज हैं, या फिर आपके एयरफोर्स के एक्स या वाई या एक्स वाई के जो आपके लाइव बैचेज हैं। और ये लाइव बैचेज की खासियत क्या है कि आपको ऑफलाइन वाली फीलिंग आएगी। क्यों? क्योंकि हमारी जो ऑफलाइन क्लास की लाइव जो है वही आपको यहाँ पर दिया जाएगा इस ऐप पर, तो आपको एकदम ऑफलाइन वाली फीलिंग आएगी, सेम वही आपको जो है यहाँ पर कॉन्फिडेंस मिलने वाला है। साथ में इन सभी कोर्सेज में वीकली टेस्ट भी होता है, जिससे आप इस वीक में जितना पढ़े हो, ठीक है, उससे पहले जितना पढ़े हो उन सब का टेस्ट भी होता रहता है हर वीक। हर वीक आप अपने आप को इवेल्युएट कर पाओगे, हर वीक अपने आप को आप जांच पाओगे। तो ये एक फायदा जो है यहाँ के उत्कर्ष के आपके किसी भी कोर्सेज पे जुड़ोगे उसमें आपको ये मिलता है, ठीक है। या फिर एयरफोर्स के एक्स ग्रुप, वाई ग्रुप और एक्स वाई में कोई बच्चा ऐसा चाहता है कि सर मुझे तो एकदम लाइव बैच की नहीं, मुझे तो रिकॉर्डेड चाहिए, मैं जब चाहूँ तो जो टॉपिक पढ़ना चाहूँ वो टॉपिक पढ़ लूँ, तो रिकॉर्डेड बैच भी अवेलेबल है। आप इसमें सारी कोर्सेज, सारी जो आपका सिलेबस का वीडियो पड़े हुए हैं, आप जब चाहोगे जो वीडियो चाहोगे वो वीडियो को आप देख सकते हो। और याद रखना इस ऑफर में थ्री मंथ्स की Extra Validity भी मिल रही है, यानी होली हंगामा में आपको थ्री मंथ की Extra Validity भी मिल रही है, तो इसका लाभ उठाना भूलिएगा मत। शानदार जबरदस्त तरीके से ये सभी कोर्सेज, भले नेवी एसएसआर हो या एमआर हो, इन सब पे जो है डिस्काउंट पूरी तरीके से मिल रहा है। अब कई बच्चे ऐसे होते हैं जो एनडीए एयरफोर्स दोनों एक साथ तैयारी करते हैं, तो उनके लिए महापैक भी है, जिनमें एनडीए और एयरफोर्स की लाइव क्लासेज आपको मिलने वाली है। और ये आपका ऑफर 28 मार्च तक रहने वाला है। तो मेरे प्यारे बच्चों, जम के तैयारी करिए, मेहनत करिए और इस होली में अपने आप को सिलेक्शन की तरफ बढ़ाइए अपने मेहनत के दम पर और अपने, कहते हैं ना कि अपने कलम के दम पर। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस सेशन को हम लोग यहीं तक रखेंगे और ऐसे ही शानदार सेशन के लिए Utkarsh Defence Academy को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।